हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग कुछ खास हिंदी वर्ड्स के इंग्लिश जानेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और दोस्तों एक अलग ही अंदाज में हम लोग इंग्लिश वर्ड सीखेंगे। जैसे दोस्तों मान लीजिए कि जिद्दी को इंग्लिश में कितने प्रकार से बोल सकते हैं। तो दोस्तों जिद्दी के लिए आप स्टबर्न यूज कर सकते हैं, जैसे he is a stubborn boy, या फिर दोस्तों आप ऑब्स्टिनेट भी कह सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप एडामेंट भी कह सकते हैं, यानी कि जो अपनी बातों में अटल रहते हैं, तो एक तरह से जिद्दी ही हुआ। इसके अलावा दोस्तों आप टेनेसस भी कह सकते हैं, और दोस्तों आप अनयील्डिंग भी कह सकते हैं। अनयील्डिंग का मतलब हुआ कि नहीं झुकने वाला। तो दोस्तों आप इन सभी वर्ड्स को जिद्दी के लिए यूज कर सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों आप नीडर को क्या-क्या कह सकते हैं इंग्लिश में। आप फियरलेस कह सकते हैं, बोल्ड कह सकते हैं, ब्रेव कह सकते हैं, ये सभी सिंपल वर्ड है। इसके अलावा दोस्तों आप इंट्रेपिड भी कह सकते हैं और डेयरिंग भी कह सकते हैं। आप दोस्तों वैलिएंट भी कह सकते हैं। इसके अलावा आप ऑडेसस भी कह सकते हैं। तो दोस्तों इनमें से कुछ वर्ड्स फेमस है, जैसे फियरलेस, बोल्ड, ब्रेव, वैलिएंट। इसके अलावा दोस्तों इंट्रेपिड और ओडेसस, यानी कि Competitive लेवल के वर्ड्स हैं, आप याद रखेंगे। दोस्तों नेक्स्ट वर्ड है मूर्ख। तो दोस्तों मूर्ख का इंग्लिश फुलिश होता है, स्टूपिड होता है, इडियट होता है। दोस्तों इसे नीट विट भी कहा जाता है, यानी कि जिनके पास दिमाग नहीं होता है उन्हें आप नीट विट भी कह सकते हैं। नीट मतलब खाली और विट मतलब बुद्धि, तो जिनके पास बुद्धि नहीं हो यानी कि नीट विट। और दोस्तों आप ब्रेनलेस भी कह सकते हैं, यानी जिनके पास ब्रेन नहीं है, ब्रेनलेस। और दोस्तों आप डल भी कह सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप एक वर्ड है निन्नी, ये भी कह सकते हैं। दोस्तों जो बहुत बोलते हैं उसे हिंदी में बातूनी कहा जाता है और इसे इंग्लिश में आप टोकेटिव कह सकते हैं। यह सबसे सिंपल वर्ड है। इसके अलावा दोस्तों आप लोक्वेशस कह सकते हैं। और दोस्तों जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं उसे गैरुलस भी कहा जाता है।
गैरुलस। और दोस्तों इसे वॉल्यूबल भी कहा जाता है, वॉल्यूबल। इसके अलावा दोस्तों जो बहुत ज़्यादा चैट करते हैं उसे आप चैटी भी कह सकते हैं, और जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं उन्हें चैटर बॉक्स भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये कुछ खास वर्ड्स है, इसमें आप गैरुलस याद रखेंगे, लोक्वेसस याद रखेंगे, वॉल्यूबल याद रखेंगे, ये सभी Competitive लेवल के वर्ड्स हैं। मान लीजिए दोस्तों अमीर को इंग्लिश में कितने प्रकार से बोल सकते हैं, तो सबसे सिंपल वर्ड है रिच। इसके अलावा दोस्तों हम लोग वेल्दी का भी यूज करते हैं। इसके अलावा आप प्रोस्पेरस कह सकते हैं, और दोस्तों आप ऑप्यूलेंट भी कह सकते हैं, एफ्लुएंट भी कह सकते हैं, एफ्लुएंट। और दोस्तों धन को पेल्फ भी कहा जाता है। ये मैंने एक्स्ट्रा वर्ड आप लोगों को बता दिया। इसमें आप एफ्लुएंट याद रखेंगे, ऑप्यूलेंट याद रखेंगे। इसके अलावा दोस्तों गरीब के लिए कितने English Words हैं, तो जो सबसे सिंपल और कॉमन वर्ड है वह है पुअर। इसके अलावा दोस्तों एक वर्ड है पेन्यूरियस, इस वर्ड का भी आप यूज कर सकते हैं। और गरीबी को पेनियरी भी कहा जाता है, इसी से बना है पेन्यूरियस। दोस्तों आप इंडिजेंट भी कह सकते हैं, इंडिजेंट। मिजरेबल भी कह सकते हैं, इसे दयनीय भी कहा जाता है। आप दोस्तों अंडर प्रिविलेज्ड भी कह सकते हैं, अंडर प्रिविलेज्ड। दोस्तों नेक्स्ट वर्ड काफी इंपॉर्टेंट है, आप हंगामा को इंग्लिश में कितने प्रकार से बोल सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आप कमोशन का यूज कर सकते हैं। हंगामा के लिए अपरोर का भी यूज होता है, एक तरह से कोलाहल, हंगामा। आप केओस का भी यूज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप ट्यूमल्ट का यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप टर्मोइल का भी यूज कर सकते हैं। टर्मोइल का मतलब ही होता है हंगामा। आप अपहेबल का भी यूज कर सकते हैं, अपहेबल, इसका मतलब भी होता है हंगामा। दोस्तों मेहनती को इंग्लिश में कितने प्रकार से बोला जा सकता है, तो जो सबसे सिंपल वर्ड है वह है लबोरियस, हार्ड वर्किंग।
इसके अलावा दोस्तों आप डिलीजेंट का यूज कर सकते हैं, इंडस्ट्रियस का यूज कर सकते हैं। तो ये सब कुछ कॉमन वर्ड्स हैं। दोस्तों कम करना को इंग्लिश में कितने प्रकार से बोला जा सकता है? तो लेसन का मतलब होता है कम करना, डिक्रीज का मतलब होता है कम करना। इसके अलावा दोस्तों आप मिनिमाइज भी कह सकते हैं, आप रिड्यूस भी कह सकते हैं, आप एलिविएट भी कह सकते हैं। दोस्तों एलिविएट का मतलब भी होता है कम करना, खासतौर से दर्द को कम करना। और दोस्तों आप कट शॉर्ट भी कह सकते हैं, यानी किसी चीज को कम कर देना। दोस्तों उदास शब्द के लिए कितने English Words हो सकते हैं? सबसे कॉमन वर्ड है सैड। इसके अलावा दोस्तों डिसअपॉइंटेड, इसके अलावा दोस्तों डिजेक्टेड का भी यूज होता है, और दोस्तों डिस्पोंडेंट का भी यूज होता है। आप सोरोफुल का भी यूज कर सकते हैं, और दोस्तों इसके अलावा आप डिस्ट्रेस्ड का भी यूज कर सकते हैं, डिस्ट्रेस्ड यानी कि डबल एस। तो दोस्तों यदि आप इस प्रकार से English Words सीखेंगे तो आपको एक साथ बहुत सारे English Words याद हो जाएंगे। और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों कुछ ना कुछ कमेंट जरूर कर दीजिए ताकि मैं इसी तरह से आप लोगों के लिए मेहनत करता रहूं और नई नई वीडियोस लाता रहूं। All right friends, thanks for watching, have a great day.